नमस्कार, बहुत-बहुत स्वागत आप सभी का रेडियो डॉक्टर में आप सभी स्वस्त हूँ, खुशहाल हूँ इसी कामना के साथ, इसी लक्ष के साथ ये प्रोग्राम होता है जिसका नाम है रेडियो डॉक्टर आज हम बात करेंगे भारतिय चिकित्सा पध्धती की जो हजारों वर्ष पुरानी है, जिसकी बड़ी महत्ता है इसी से जुड़ा है आज का विशे, रेडियो डॉक्टर का Mental Health with Ayurveda और इस पर बात चीद करने, आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ, स्टूडियो में है, Ayurveda Specialist, Dr. Reena Arora बहुत-बहुत स्वागत आपका, Dr. Reena धन्यवाद, धन्यवाद वेल, इस पर अगर कोई सवाल है, तो जरूर हमें लिखिये 9868107070 हमारे यह WhatsApp नमबर है इस पर आप अपना सवाल लिख सकते हैं मानसिक स्वास्थ आयूरवेद के साथ या पिर आप टेलेफोन भी कर सकते हैं 23421080 and 23421084 यह दो टेलेफोन नमबर्स हैं इस पर सवाल आप कर सकते हैं, सीधा बात कर सकते हैं Dr. Reena Arora के साथ और इस करक्र में आज आपके साथ हुमें सूत्रधार शेली भाषाणजली Yes, indeed and absolutely You are tuned in to Radio Doctor Welcome back मेरा नाम है शेली भाषाणजली और बहुत ही खुशी है कि आज हम बात कर रहे हैं आयूरवेद से related मानसिक स्वास्थ कैसे बिलकुल ठीक रह सकता है उसकी बात करेंगे हम Dr. Reena Arora से Dr. Reena आयूरवेद की जब बात आती है तो आयूरवेद इसका जिसका शाब्डिकर्द इतना सकार अत्मक है इतना एक उर्जा लिये हुए है दीरगायू का शायद विज्ञान लिये शब्द की जहां तक व्याख्या हो सकते है आयू का वेद तो मानसिक स्वास्त में कितना उपयोगी या कितना कारगर सिद्ध हो सकता है आयूरवीद? मानसिक स्वास्ते के लिए आयरवेद बहुत हद तक कारगर साबित हो सकता है और होता है जो लोग इस चीज को फॉलो करते हैं क्योंकि मन और श्रीर एक दूसरेश पर डिपेंडेटा हैं अगर हमारे च्रीर छटेक रहता है तो मन थीः तो में अभर्यक्ता है और आयरवेद में दिन चर्या तीन जो मानसिक गुन बताए गए हैं, रज और तम को दोश माना जाता है बेसिकली और सत्व को गुन माना जाता है, वो भी बैलेंस में रहेंगे और मेंटल हेल्थ ठीक रहेगी, वैसे भी आयरवेद के अकॉर्डिंगली एक स्वस्त व्यक्ति की जो परिभाशा है, वो यही है, जिसके पूरे बॉड़ी जो नॉर्मल है, टेस्च कि लैब में आते हैं वो नॉर्मल है और उसके अलावा उसकी आत्मा और मन भी स्वस्त है, और खुश है, वो व्यक्ति स्वस्त हैं, अगर मानलो, लैब में सारे टेस्ट खीक आए हैं, और आप इतने स्ट्रेस में हैं कि आप रोने वाले हैं तो आप एक स्वस्थ व्यक्ति नहीं आयरवेद के अकॉर्डिंग लिए आयरवेद में जो भाषा है और जो मंत्र कहें गए हैं और जो इलाज भी है वो भी भारतिय जड़ों से बिलकुल जुड़ा हुआ मजबूत है लेकिन विश्व भर में इसका ब आप बाड़ बॉड़ी पूरी तरह से फंक्शनल नहीं है इमोशनली बहुत वीक है और डिफिकल्ट है को पकरना इनको अब क्या कहेंगी इसके बारे में आयरवेद में मांसी को की चिकित्सा तीन तरह से करते हैं देव वेपाष्रे युक्ति वेपाष्रे और तीसरा जो करते हैं तो देव पाष्रे में मंत्र मनी आउष्रद वगर आता है जो ऐसे आपने गाना चलाया था यह बहुत मैंटल है तो इसलिए डेली हनुमान चली सा इस पर रिसर्च हो चुकी है गायतरी मंत्र भी कि यह अगर डेली बोले या उनको सुनवाएं मेडिटेशन सब्सक्राइब करते हैं तो यह चीजे इनको कुछ हद तक है ले सकते हैं और कुछ प्लांट्स में रूटीन में ले सकते हैं जैसे गिलोए इस वरी गुड़ ब्रें टॉनिक पंपके लिगुड फर मैंटल हेल्थ वो ले सकते हैं अपने डाइट में तो इस तरह से अपने को यह maintain कर सकते हैं और जैसे कि मैंने पहले बताया कि एक स्वस्थ व्यक्ति की परिभाशा उसके अंदर भी रहे यानि दिन चरह वगरा को भी फॉलो करें ताकि खाली ब्रेन का जो हम मांसिक स्वस्थ की बात होती है तब तक एक कहीं न कहीं एक सोशल स्टिग्मा अभी भी जुड़ा है तो इनका यह सवाल इस नौट गूड टू विजिट साइकॉलोजिस्ट और साइक्ट्रिस्ट आप अपने शब्दों में इनको क्या कहना चाहेंगी क्योंकि मांसिक समस्या हैं तो बहुत ही इस वरी रांपिंट देखिए जो भी सवाल पूछने वाले हैं मेरी उनसे मैं उन्हीं को यह रिप्लाई करना चाहूंगी कि आप इस चीज़ को सोचना बंद कर दिजिए कि यह सोशल स्टिग्मा है आपको ना कोई देख रहा है और ना किसी को पता है कि आ कुशहाल जिंद्गी जी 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 में को सही बात स्वयम पर ज्यादा ध्यान देंगें स्वयम के प्रती जरा स्नीह रखेंगे शायद बात बन जाएगी एक और सवाल हमारे पास आया फिरिक चली फोन कॉल की तरफ चलेंगे यहां पर जारखंड से लिखते हैं कॉलेश्वर और शायद यह बहुत लोगों का सवाल होगा आयरवेद के जरीये मोटापे को कम किया जा सकता है क्या जी किया जा सकता है ओके तो खुशी की लहर दोड़ी होगी लेकिन इसका आप बता दीजिए किस तरह से इसमें बहुत सारी डाइट से में एडवाईस कर से हैं यह फिर म इनको बता पाएंगे कि कैसे वेट लौस करें अब यहां पर एक कॉलर हमारे साथ आरिफ जी जोड़ गए हैं बताइए आपका सवाल क्या है आपका हलो कि आपका सवाल क्या है या पर कोई कोई कोंपेंट्एशन के तीयरी कर रहा होता है तो उसको जादा माइन का टेंशन रहता है तो उन इस्टिंट के लिए मैं क्या करें कि इस तरह उनका माउसिक स्वास अच्छा रहे और पढ़ाई भी कुझ उनकी बादिदना हो और उनका स्वास भी बादिदना हो इसके बारे में मैं माप क्या बुलना चाहेंगी जी बहुत अच्छा प्रश्न किया है आपने स्टूडेंट्स क्या करते हैं आज कल ट्रेंड हो गया है कि रात को जाकते हैं सुभे सोते हैं एक दिन चर्या का जो एक इंपॉर्टेंस है उसको मत भूलिए बॉडी का सर्केडियन रिदम अपसेट हो जाता है वो भी एक कारण ह होता है जितना आपका आउटपुट निकलना चाहिए वो नहीं निकल रहा एक नस्य ट्रीटमेंट अइरवेद में अडवाइज किया गया है डेली नोज में दोदो बून सुभा आप तेल डालिये इसको प्रतिमर्श नस्य बोलते हैं ये मैमरी के लिए भी अच्छा है और फेस के लो के लिए अच्छा है तो दिमाग के लिए ले सकते हैं बच्चे गिलोई ले सकते हैं डेली दूद और घी का सेवन रसायन माना गया अईरवेद में देसी गी ब्रेन की एक्टिविटी जिनकी भी है उनको अपनी डाइट में इंकलूड करना चाहिए गाएं का दे चीजे खाने का तो वो बेसिक जो पौशक चीजें वो निकल गई है डाइट में से तो इससे और दूसरा मेडिटेशन भी एक पार्ट है शिरोधारा कर आ सकते हैं इन से काफी हद तक उनको हेल्प मिलेगी अच्छा जोटी सी सवाल मेरा आवर है जी इसको नीद नाये ज़ अगर आप दिन में सुएंगे तो रात को नीद नहीं आएगी थोड़ा एक्टिव रही है सारा दिन सुबह जल्दी उठीए क्योंकि उसी साइकल बन जाता है अगर आप 10 बेर सोते हैं 10 बेर नीद आने शुरू हो जाती है सुबह 5 बेर उठते हैं अपने आप नेंद खूल आप भी फोन कर सकते हैं आज हम बात कर रहे हैं मेंटल हेल्थ इनारियो अयुर्वेद और हमारे टेलिफोन नमबर है 2342-1080-2342-1084 हमारे वाटसैप नमबर भी है जिसमें सिलसिला लगातार बंत गया है बहुत सारे सवाल आए हैं जो आप तक पहुंचेंगे नमबर है 98681070 और आपने दो बार एंफिसाइज किया गिलोय के बारे में किस फॉर्प में इसको लेना चाहिए क्योंकि बाजार में ये बोतिलों में उपलब्द है तो किस तरह से आप इसको एडवाइस करेंगे इसको आप टेबलेट्स की फोर्म में भी लिए बारे ये बच्चे है उनक तो यहां पर सवाल आया है, जी तेंदर का जैपूर से की पंच करम की आपने बाद की, वो पंच करम में पांच करम होते हैं, को परदिन zabr Yani को इसे करते हैं यह ड़िळए करते हैं और हिरो धारा जो है यह पंच कर्मा का और थे ट्रीटमेंट यह दो चीजें जो हैं यह हम mental disease वाले patients में ज्यादा prefer करते हैं लेकिन बाकी पंच कर्मा से भी बहुत ज्यादा अच्छे results मिलते हैं जिनको कोई भी मानसिक रोग है उसका कारण ये है अगर शरीर कोई problem आपके मन पे असर कर रही है और वो अगर ठीक होगी तो automatically आपकी mental problem ठीक हो है सवाल है तो सवाल भेजी है नहीं तो absolutely बिलकुल ध्यान से इसको सुनिये क्योंकि बहुत ही अच्छी बाते हो रही है आयूरवेद से related मांसिक स्वास्त से related हमारे साथ आज studio में है Dr. Reena Arora Welcome back to Radio Doctor which is a very important program क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं मांसिक स्वास्त के बारे में और वो भी ऐसी चिकित सपधधी से और जो भारत की अपनी है आयूरवेद की हम बात कर रहे है और Dr. Reena Arora हमारे पास ये कुछ सवाल आये हैं इक बाद देख लेते हम इन्होंने कहा है कि हैर फॉल की प्रॉब्लम आने लगी है एक साल से आयूरवेद में कोई मेडिसिन है या फिर कोई खान पीन है या फिर कुछ ऐसी बात है तो बताईए 28 साल की उम्र है नाम है सोनू कोंडली से मैं एक रफ आइडिया दे देती हूं मुझे क्योंकि पता नहीं इनको हैर फॉल आप शिका का या आमला इठे वगरा यूज कर सकते हैं और इसके अलावा भी अगर आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती तो फिर आप लीज किसी डॉक्टर को मिलिया है ओके यह इन्होंने लिखा है कि गोल्डी अवस्ती है कि हमारा पेट बहुत जादा बढ़ रहा है ठीक नहीं है तो उसके लिए क्या बोलिंगी पेट पढ़ने का जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि यह रीजन पुरी हिस्ट्री चाहिए होती है पिशंट की फिर मैं दो इन लाइन इस बारे में बोल देती हूं कि अगर आपका वेट किसी का भी वेट या पेट दोनों चीज सिडेंटरी एक्टिविटी है वो भी एक वेट बढ़ने का कारण है ओल राइट ओज शब्द जो है इसका बहुत सुना भी गया है और आप लोग इसको बताते भी है ओज गया है ओज हमारे जो अगर इनहेरेंट स्ट्रेंथ आप पूछें कहते हैं कि वो बहुत ओजस्वी व्यक्ति है तो यह इनहेरेंट स्ट्रेंथ है जिसकी इनहेरेंट स्ट्रेंथ यानि ओज ज्यादा है उसका व्यादी शमत्त वी ज्यादा यानि इमिनिटी भी ज्यादा होती है और इसलिए उसको बिमारियां भी कम अफेक्ट करती है ओज और मन इन दोनों का स्थान रिदे तो जब ओज वीक हो जाता है तो आटोमेटिकली मन भी थोड़ा सा उस पर भी एफेक्ट पड़ता है व्यक्ति बहुत ज्यादा डरने लगता है यह सब उसके नीज में पेन होती है नीज आने लग जाती है उठना मुश्किल हो जाता है तो इसलिए यह इंहेरेंट करने से भी mental health में improvement होती है तो इसको हमें अच्छा करके रखना चाहिए डाइट अच्छी लो दिंचरया follow करो friends बनाओ कोई ना कोई आपके ऐसे friends होने चाहिए जिसके साथ आप अपने दिल की बात कर सके खाली social sites वाले friends नहीं तो सिरफ आपकी likes करें और आपकी problem के time काम आने वाला जो friend है या आपकी problem को सुनने वाला वो को friend आपकी life में हो तो बहुत लग्की है अल्राइट अब हमारे caller की तरफ चलते हैं और चानते हीनका सवाल हलो नमस्कार अपना सवाल कीजिए अपको हमारे आपको हमारी आवाज आ रही है आपको हमारी जी हां बताएए क्या है सवाल फिल्गन हेश्चा एंना बोलता है बहुत कम बोलता है तो प्याश्क तालुक दिल और दुमाग दोनों से है हो सकता है आपने कभी डॉक्टर को दिखाया उनको क्या बुला उन्होंने उन लोगों ने का यह सुस्थी जो है इसकी बहुत देर में जाएगी आप किसी आयर्वेदिक चिकित्सक को मिलिए और उसका आयर्वेदिक ट्रीटमेंट करवाईए मुझे लगता है इसमें पंच कर मा काफी हद तक हेल्प करेगा तो एक बार किसी भी अपने आसपास किसी चिकित्साले में जाके उसको दिखाये आप लीज आल राइट के बहुत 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 शुक्रिया गान्यवाद 23421-08023421-084 अधन नमबस तो कॉल आज हम बात कर रहे हैं हमारे साथ बैचे हैं डॉक्टर रीना रोड़ा और जो सवाल आ रहे हैं इसमें इसमें टेंशन घबराहट तनाव की भी बात हो रही है तो मैं यह जानना चाहते हूं कि क्या लक्षण होते हैं कि मानसिक बिमारी या फिर उसको अटेंशन की जरूरत है जब आदमी व्यक्ति कोई भी बात करना बंद कर दे इंट्रोवर्ट रहना शुरू कर दे जो नॉर्मल बहेवियर है उससे हटके बहेव करना शुरू कर दे सोय रहना इनर्शिया यह सब चीजें जब लक्षण शुरू हो जाएं कोई जॉब पर जाना नहीं चाहता अपनी रिस्पोनसिबिलिटीज को पूरा नहीं करना जाता एक नॉर्मल मैंटल हेल्थ जो है उसमें व्यक्ति हाइजिन मेंटेन करता है अपने दिन चरया फॉलू करता है अपने जिम्मवारियों को निभाता है अलर्ट रहता है और जब इसका उल्टा होता है तो इसका मतलब है जी हमारे पास यहां पर सवाल आया है महेंदर प्रताप सिंग का राजपुर औरंगबाद बिहार से कि इनकी पत्नी को 20 साल से मांसिक रोकी दवा चल रही है जिसमें उन्होंने कुछ दवाईयों के नाम भी लिखे हैं और ये कहा है कि दो महीने से बहुत पसीना निकलता है कमजोरी हो गई है 58 years की है आयूरवेद दवाईयां कुछ बताएए पता दवाई बताना सही होगा की नहीं लेकिर आप कुछ दिशा दे सकती है दवाई मैं नहीं बता पाऊँगी क्योंकि मुझे पूरी हिस्ट्री नहीं पता पेशंट की और किस चीज के लिए ले रहे हैं वो आप ले लीजी सुबा शाम और इससे अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम बनी हुए तो फिर किसी डॉक्टर को मिली आप तो इसी से रिलेड़ेड यहां पर सवाल आ रहे हैं शैली जी बीच में इंटरप्ट करूंगी एक चीज और इनके लिए शिरोधारा करव सकता हूं विष्टर पे हैं तो क्या वो करवा सकते हैं अगर यह अपने कारेज सब करने में भी समर्थ नहीं है तो फिर कोई अगर हेल्प कर सकता है तो करवा सकते हैं लेकिन फिर भी किसी डॉक्टर की सुपर्वियन में करें जो भी करें क्योंकि पहले पूरा पंच कर्मा एक ऐसी चीज है जिसमें हम पेशेंट को पहले एक्जामेन करते हैं फिर हम डिसाइड करते हैं कि कौन सा पंच कर्मा किस व्यक्ति को करवाना चाहिए आज कर लोग गूगल करके खुदी सब कुछ करवाना शुरू कर देते हैं तो इसलिए मैं ऐसे नहीं सजेस्ट कर पाऊंगी तो बैटर है किसी डॉक्टर के अंडर ट्रीटमेंट करवाए ये धरमेंदर जे लिखते हैं कि 2015 में स्पाइन सर्जरी हुई थी दोनो पैर डियाक्टिवेट लिखा है और पंच कर्मा लेना ठीक होगा घी कर रिखार से ठीक है तो आप से कई-की सवाल पुछने को जीशार और एक सवाल यह आरहा है कि की वाट आयुर्वेद को अपनी रोजमर्ण जिंदगी में कैसे शामिलते रहे आयुर्वेद को अपनी जिंदगी का हिस्सा कैसे बनाए या तो वो खान पान नहीं हो इस बार का आयरवेदा डे का थीम ही है हर दिन हर घर आयरवेदा तो ये इसलिए है हमारे घर में किचन में आयरवेदा है हर चीज में हमें बरतन कौन से यूज करने चाहिए हमें खाना कप खाना चाहिए क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए तो इस तरह से शुबह उठने से लेकर रात को सोने तक अगर आप सारा दिन अगर आयरवेद को फॉलो करें तो आप बेमारे नहीं पड़ेंगे तो सुबह उठके टॉयलेट विगरा जाईए उसके बाद एक्सरसाइज कीजिए इतना आपके पास टाइम है फिर एक हेल्दी बेकफास्ट कीजिए फिर आप ऑफिस जाईए जो भी आप काम करते हैं तो इस तरह से आप पूरा दिन अगर यह सब चीजे करते हैं और रात को मेडिटेशन कर लिजिए तो आपकी जो स्वास्ते है वो मेंटेन रहेगा तो ए इस दिए का पॉस जो है इन डिजेशन कहश रखते हैं जब खाना नहीं पचता मानलो हम चावल रहे हैं और हम उसमें अदे कच्छे चावलों में और चावल डाल देते हैं तो जो फर्मेंटेशन होता है ना वह पहले पके ना दूसरे वाले पके यह हम अपने सिस्टम के सा करते हैं देशीगी का यूज नहीं करते कुकिंग में रिफाइन ओयल बगरा यूज करते हैं यह सभी लोग ब्लाइंड ली सर्सों का तेल खाने लगए हैं तो और यह रिग्रस एक्साइज़ करते हैं बिना किसी डॉक्टर के एडवाइस कि किसी भी टाइम जिम जा रहे है लोग किसी भी टाइम एक्सरसाइज कर रहे हैं तो जो प्रॉपर एक दिन चरया बताई गई है कि इस टाइम आप खाईए इस टाइम रेस्ट कीजिए अगर उसके एकॉर्डिंग लिस अब करेंगे तो एक काफी हद तक इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आपने अभी ओयल की बात की और कुकिंग ओयल चाहे कोई भी हो हर घर का एक अटूठ हिस्सा होता है आयूरवेद क्या कहता है इसके बारे में क्योंकि कुछ परान थे हमारे देश के जहां बहुत जादा सरसोतिल का इस्तमाल होता है और फिर रिफाइंड के लिए मना किया जाता है घी लोग शायद मुटापे की वज़े से नहीं काना चाहते हो तो आप इसके बारे में एक और और में समित को सरा क्लियर किए देशीगी उत्तम ब्रें टॉनिक है जिनको भी दिमाग को तरो ताजा रखना है दिमाग क्या पूरी बॉड़ी को उनको देशीगी अप जाली सर्सों का तेल खाने से अपका वेट लूस हो जाएगा तो यह रहां है आप और कहीं बीमारियों को बुला रहे हैं जिनकी प्त प्रकृति है उनको जिनको एसरीटी की प्रॉबलम है रशीज हो जाते हैं बॉड़ी पे यह इचिंग वगर है अगर वो सर्सों का तेल जादा लेंगे तो यह प्रॉबलम्स और बढ़ेंगी कोकरण ओल भी कुकिंग में यूज कर सकते हैं जिनकी प्त प्रॉबलम है जिनको गुसा बहुत आता है और दूसरा जो तिल का तेल है वो विंटर्स में यूज कर सकते हैं तो चार आप्शन हैं यह हल्दी है कभी सवाल है कि मेरा वजन काफी कम है थोड़ा काफी कम मतलब कम है जितना रेट के हाइट के साथ के वजन कम है तो कुछ वजन बढ़ाने के लिए हाला कि ताका तो आपक मेरे भीतर से वितनत नहीं है सब इठीक है मगर वजन थड़ा कम है मैं तो वजन बढ़ाने के लिए मैं कुछ लेना चाहता हूं जी आपके माता पिता जी का वजन जो है वो कितना है वो कम है कि ज्यादा है कि ठीक है हाँ मैं मोग नहीं था मेडियम में घा वैसे में हैं तो आपने उत्तर खुदी दे दिया है और बाकी आप अच्छा खाना काईए अगर अप्यक्तिव हैं तो अगर अंकुरित लेता हूं और सारा कुछ लेता हूं मैं में में वेक फोड़ा मेरा कुछ और हो जायता है तो यह जोड़ी ने चने और यह अंकुरित अनाज को छोड़िए वायू बढ़ाते है आईरवेट के अकौर्डिंग ली वो भी एक वेट लॉस का कारण है बाकी अगर नौर्मल खाना कुछ भी ले सकते हैं बट सिरफ बना कर रहे हूं ठीक है तो अगर वायू बढ़ाते हैं इसा हमारी टेक्स्ट बुक में लिखा है और मैंने कहीं पेशेंट का भी फीडबेक है वो बोलते हैं मुझे गैस हो रही है तो हम एडवाइस करते हैं सौते कर के लिजिए या बॉल करके लिजिए उनको स्टीम करके कच्छे मतलो उठते ही कोश लोग स्प्राउट्स खाते हैं तो कईयों को सूट कर जाता है अचा आब इसमें भी देखो मैं आपको एक चीज बताओं सूट कईयों को कर जाता है अपना अपना स्टैमिना है कितनी को ए बाइच की बात की और मुख्य तोर पे आपने घी की भी बात की कुछ पुरानी बाते हैं जो छोड़नी नहीं चाहिए है बिल्कुर जैसे पुराने गीत कई होते हैं जो इतने प्यारे हैं चलिए सुनते हैं एगीत फिर वापिस आते हैं रीडियो डॉक्टर मेरा नाम है श ठीक है वो तो एक celebration और एक मतलब एक मानसिक्ता के साथ होता है भारती जो पर्व है उसकी खुबसूरती है लेकिन यहां एक जनाब में लिख दिया है कि क्या मैं खाना छोड़ सकता हूँ पतला होने के लिए क्या कहेंगी आप इनको जो भारती है जितने भी पर्व है यह ट्रडिशनल जो हमारे वेल्यूज है साइन्टिफिक बैग्ग्राउंड है इनकी जो फास्टिंग है यह आयरवधिक ट्रीट्मेंट का एक पार्ट है बॉड़ी के चैनल्स प्योर होते हैं आपकी मेंटल हेल्थ इंप्रूव होती है उस अगर आप खाना ही पिलकुल छोड़ देंगे तो काम कैसे करेंगे कुछ ना कुछ फ्यूल तो बॉड़ी को चाहिए चलने के लिए तो इसलिए बैलेंस ड्वे में कीजिए और डॉक्टर की सुपरवियन के अंडर कीजिए जो भी करना है आल राइट तो चलिए आपको बात करेंगे आयरवेदा के हिसाब से आपकी सोच बहुत पॉजिटिव होनी चाहिए अचार रसायन एड्वाइज किया गया है मेंटल हेल्थ के लिए इसमें जूट नहीं बोलना चाहिए इवन गुसा भी नहीं करना चाहिए अलकोहल नहीं लेना चाहिए पर इस तरी गव हेल्थ के आयरवेद के अकॉर्डिंग ली धी यानि किसी भी ग्यान को लेना धृति उसको प्रोसेस करना कि ठीक है नहीं जज्जमेंट करना स्मृति फिर उसको दिमाग में रखना अगर आपका एक बार हाथ जला है किसी चीज से दुबारा आप उसको टच नहीं करेंगे तो इसी तरह से लाइफ के एक्सपीरियेंस कि अगर आपको कोई एक्सपीरियेंस मिला है कि यह मेरे साथ अच्छा नहीं है तो आप दुबारा नहीं करेंगे अगर यह तीनों चीजें आपकी मेंटेंड है और आप प्रॉपरली यह मैनेज कर रहे हैं तो इसका मतलब आपक कोई लिस्नर है जन्रें है अलो नमस्कार कौन बोल रहे हैं मैं सानपूर से बोला जी हाँ जी बताएं क्या सवाल है आपका जी और मुझे पेट बड़ डैजेशन मेरा बहुत बीक रहता सुबह को पेट खाली नहीं होता इसकी वैसे मेरा दिमाग हमेशा बारी बारी रहता पेट साफ नहीं होता आपका सुबह जी ठीक है इसके लिए आप अपनी डाइट में थोड़ा सा फूरूर्स बढ़ाई है हरी सब्सक्राइए जैसे पालक है चुड़ाई है बत्वा है और इसके अलावा त्रिफला आप ले सकते हैं रात को डिनर से पहले इससे आपको काफ त्रिफला की बात हो रही है जी त्रिफला मैंने बोला है या हरित्की का पाउडर या टैबलेट्स अगर आपको मिल जाए हरड़ जिसको बोलते हैं कॉमन लेग वे यह आप लेगी और अगर फिर भी कोई दिकत रहती है तो फिर एक बर किसी डॉक्टर को मिली और अपने आ तो पॉष्टिक भी है राजमा बहुत अच्छी से पेट साफ करते हैं तो अपने डाइट को थोड़ा ठीक कीजिए आप पीता ले सकते हो आप लंज से पहले वह तो ठीक है सब्सक्रा रोज ले सकते हैं जी ले सकते हो अगर आपका पेट लूज हो तो छोड़ देना अधर वाइज आप ले सकते हो आखों के लिए बहुत अच्छा है ठीक एटक एटक है जिवन को खुशाल बनाने की पधधिया होती है उसके बारे में बात करते हैं दक्टर रोड़ा इस वक्त हमारे साथ लाइन पर एक कॉलर हैं इन से बात करते हैं हलो नमसकार हलो, आपको हमारी आवाज आ रही है, जी बताएं, क्या पूछेंगे आपकी उमर कितनी है? 32 सर, आपना किसी भी आयरवेदिक सेंटर में जाकर जानूबस्ती ट्रीटमेंट होता है, जो एजिंग के साथ-साथ ग्रीज कतम हो जाती है, उसको थोड़ा साम मैंटेन कर सकते हैं, उससे पेटा ग्रीश के कच्चुल मैं एक महीं नहीं हो गया, रोड ले रहा हूँ, तीस कच्चुल ले लिए थी, एक ग्रीश के चाहे, तीस कच्चुल ले लिए और एक्सेरी को रहा था, कोई फरके ही पड़ा, और मेरा जो यूरिया है नो, तो इसकी से एमिली पॉल्डियल बड एक जानुबस्ती ट्रीटमेंट होता है, जो उसका एफेक्ट थोड़ा बुत हो सकता है, बट आप जो एजिंग की वजाए से जो गुठने आपके दर्द हो रहे हैं, उसके लिए आप किसी आयरवेदिक डॉक्टर को मिलिए और जानुबस्ती ट्रीटमेंट होता है, और जानुबस्ती की बात कर रही है, उसका ट्रीटमेंट करवाईए किसी आयरवेदि से से, यहां पर हमारे पास कुछ कुछ को मेसेज़स हैं, एक तो प्रकाश चात्र जी का आया है रोहिनी दिली से कि त्रिफला कब लेना चाहिए, बिफोर डिनर, आफ्टर डिनर, कांस् आल राइट, सो वेल, तारीफ भी आ रही है बहुत सारी डीडियो डॉक्टर की, कि बहुत अच्छा टॉपिक है, जीवन से जुड़ा हुआ है, और यह कुछी अंसारी भी लिख रही है, और स्वास्त वर्दक है, इनका एक प्रशन है राकेश गौड का, राजस्थान से, क भोजन करते समय, पानी पीने का समय कौन सा उत्तम रहता है, भोजन से पहले या बाद में, बहुत अच्छा कोश्चन पूछा है इनोंने, हालांके टॉपिस एरलेटेड नहीं है, फिर भी मैं इसका आंसर देना जाओगी, भोजन से पहले अगर आप पानी पीते हैं, तो व छुचन पानी पीते हैं, एक चीज और पानी से लेटेड़ बटा करेगा, जितनी आपको पशा है, जब प्यास है, यजब पानी पीजी है तब पानी पीजी, तब पानी पीजी, कहीं मर होता क्या है, वट्सअब के मैसेज़ दे के की लोग 8-8 लीटर पानी पीते हैं, जो में उतना काम नहीं कर पाती तो इसलिए थोड़ा सा यह देख लिजिए कि एक जो सड़क पे काम करता वह मजदूर है और एक AC में बैठा वा वरकर दोनों की requirement different होगी तो अपनी प्यास के accordingly भी पानी थोड़ा देखिए यह आपने पहले भी बोला कि शरीर के हिसाब से शरीर के क्षमताओं के हिसाब से इम्म्यूनटी के हिसाब से भी यह सारी बाते करनी चाहिए यह गोल्ड अवस्थी का मेसेज आया है लखीमपूर खिरी ग्रामपटेरा से कि इनकी सासु मा को बवासीर है कोई इलाज है आयूर्वेट में इसका बवासीर जो है वो भी सबसे जरूरी है यह आपको खुद देखना है कि आपको खुशी किससे मिलती है कुछ ना कुछ ऐसा जरूर कीजिये दिन में कोई अपनी होबी डांस कीजिये गाईए कुछ गाना सुनिये यह जो आजकल सोशल दिखावा बहुत ज़्यादा हो गया इसको वापिस अमें उस पर थोड़ा ज़्यादा जाईए एक्सराइज कीजिये पंच कर्मा करवाईए शिरुधरा करवाईए खुश रहिए और एंजॉय कीजिये हर एक चीज में एक चीज और मैंने जो पित दोश होता है आईरवेद में यह अकसर आपको कॉंपटिशन बढ़ाता है किसी से जैल गाड़ी इतना बड़ा घर तो यह चीजें बजाए इसके आप खुद खुश रहिए एंजॉय कीजिये अपने जिंदगी तो आपको मेंटल को प्रॉब्लम हो यह नहीं सकती है और उसका जो मैनिफेस्टेशन मेंटल का जो फिजिकल में हो जाता है पेंस में या किसी चीज में वो तो बिल्कुल ही गाइब हो जाएंगा बिल्कुल बिल्कुल आपकी बोलती है बोडी लैंगवेज जो देखते हैं हम यह मतलब आप रिप्रेजेंट करते हैं कि कितने हल्दी हैं आप आल राइट बड़ी अच्छी बाते रही हैं आपसे बात करके बहुत अच्छा बिल्कुल बिल्कुल चलते चलते कुछ शब्द या फिर आपका यह जो पसंदीदा गीत है मन्ना डी की आवाज में वो चला दें बस एक सिकेंड मैं एक चीज़ बोलना चाहूंगी वो सम दोश सम अगनिश्च सम धातु मल्क रिये प्रसन नात्मिंद्रिये मनहा स्वस्थ सित्य विधिये ते यानि जिसके दोश बैलेंस हैं जिसका मेटबॉलिजम ठीक है जिसका पेट साफ हो रहा है और जो मानसिक तोर पे खुश है वो स्वस्थ है इसलिए सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप हर तरह से हल्दी रहिए लैब रिपोर्ट को खाली मत देखिए अ अब चला ये शाली जी हो बहुत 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 खोब ये गाना जो है ना बहुत खुबसूरत बहुत है